दोस्तों, आसमान में सैटर्न या शनि रेट्रोग्रेड या वक्री होंगे इस साल जून 29 से नवंबर 15 तारीख तक। शनि का वक्री होना एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट है। पूरे साढ़े चार महीने शनि वक्री होंगे। कोई भी ग्रह वक्री होता है मतलब ऐसा लगता है, ऐसा फील होता है कि ग्रह आसमान में उल्टी चाल चल रहा है या रिवर्स में चाल चल रहा हो। Retrograde means it appears to move backward in the sky. मान लीजिए आप एक किताब पढ़ रहे हैं और किताब के पन्ने आगे की तरफ बढ़ाते जा रहे हैं। अब ऐसा एक टाइम आता है जहां आपको फिर से पढ़े हुए पन्नों को दोबारा पढ़ने की ज़रूरत महसूस हो, तो आप क्या करेंगे? आप पन्ना पलटेंगे, आप पन्नों को ऑपोजिट डायरेक्शन में पलटेंगे। इसका मतलब जो चीज़ को पढ़ी गई है उस पे पुनर्विचार, इंट्रोस्पेक्शन, एक और बार सही तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। उसी तरह शनि या सैटर्न कर्म के कारक है हमारे। हमारे आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ड्यूटी, कर्तव्य कर्म सारे शनिदेव अरेंज करते हैं। अगर शनिदेव वक्री हो जाए तो इसका मतलब हमें अपने कुछ कर्मों को, कर्तव्यों को, कार्यों को दोबारा री इवैल्यूएट करने की ज़रूरत है। Re evaluation of one's responsibilities, karmic lessons लेने का टाइम आ गया है। इसे ऐसा समझे कि जैसे शनि आपको आपकी लाइफ के कुछ एरियाज को फिर से कंसिडर करने के लिए कह रहे हैं। सुधार किया जा सकता है तो करें, आपसे कोई गलती हुई है तो उसे करेक्ट करें। ये वक्री होने का वक्त उसी के लिए है, करेक्शन के लिए है। चलिए आगे इस वीडियो में मैं हर एक बारह राशियों और लग्न स्थान के आधार पर प्रेडिक्शन करता हूं। वीडियो आखिर तक देखें, सभी राशियों से काफी कुछ सीखने को है। और मेन बात, अपने घर परिवार दोस्तों के साथ भी ये वीडियो शेयर करें, उन्हें इस आने वाले साढ़े चार महीने के समय के बारे में थोड़ा तैयार कराएं। वीडियो के उस पार मिलते हैं, कनेक्टेड रहिए। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है Satish Menon. मैं एक प्रैक्टिसिंग एस्ट्रोलॉजर और स्पिरिचुअल Life Guide हूँ। आप मेरे बारे में मेरे website ask Satish life guide dot com पे जाके जान सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा मैंने कहा, मैं आने वाले प्रेडिक्शंस को बारह राशियों और बारह लग्न स्थान के आधार पे बताने जा रहा हूं। राशि वो Zodiac Sign है जहां आपका जन्म चंद्र मौजूद हो, और लग्न स्थान वो Zodiac Sign है जिसका निर्णय आपके जन्म समय से होता है। ऐसा हो सकता है कि आपकी राशि और लग्न स्थान अलग-अलग हो। अगर ऐसा है तो फिर दोनों प्रेडिक्शंस को जोड़ के सीखे, समझे और इसे आने वाले टाइम में इस्तेमाल करें।
और एक बात, काफी सारी चीजें इंडिविजुअल हॉरोस्कोप के बाकी ग्रहों की स्थिति या फिर प्लैनेटरी प्लेसमेंट्स पर भी निर्भर करता है, आपकी दशाओं पर निर्भर करता है। अगर आपकी शनि या सैटर्न की ही महादशा चल रही हो, अंतर्दशा चल रही हो, तब तो इन सारे प्रेडिक्शंस का आप पे इम्पैक्ट उतना ही ज्यादा होगा। इस बात का ध्यान रखें। अगर आप मुझसे अपने हॉरोस्कोप के बारे में जानने के लिए संपर्क करना चाहे तो मेरी website ask Satish life guide dot com पे दिए गए फॉर्म को फिल करें या मुझे Satish life guide at Gmail dot com पे ईमेल कर दें। मेष या एरीस, मेष राशि वालों के लिए फोकस रहेगा करियर पे, एम्बिशंस पे। शनि महाराज आपके दसवें और ग्यारहवें हाउस के स्वामी हैं। टेंथ हाउस होता ही है करियर के लिए और इलेवेंथ हाउस होता है इच्छा पूर्ति या फुलफिलमेंट ऑफ डिजायर्स के लिए। शनिदेव फिलहाल आपके ग्यारहवां भाव या इलेवेंथ हाउस में बैठे हुए हैं, तो बात तो आपके फायदे की ही है, आपकी इच्छाएं पूरे होने की ही है। ऐसा हो सकता है कि आपके करियर से संबंध, इनकम बढ़ने को लेकर, धन का आने को लेकर, करियर संबंध, कोई अब्रॉड ट्रैवल को होना हो, करियर में कुछ आगे पढ़ाई को लेकर कुछ काम हो, ऐसा कोई काम होना बाकी रह गया हो, होते होते रह गया हो, तो इस दौरान आप वो कर पाएंगे, वो करने का आपको मौका मिलेगा। ठीक उसी तरह अगर आपका कोई तीर्थ यात्रा, कोई मंदिर, कोई पुण्य स्थल, कोई फैमिली के साथ जाने का प्लान बन रहा हो और अब तक मौका बना नहीं सही से, तब इस बार जाने का बहुत चांस बन जाता है। करियर पे फोकस है तो इस वक्री काल में आप अपने करियर के गोल्स को, लॉन्ग टर्म एम्बिशंस को लेकर रीथिंक करें, पुनर्विचार करें। आप राइट ट्रैक पे हो या नहीं इसका पता लगाएं। ये करियर आपको सूट करता है या नहीं ये जानिए। मेष राशि वाले आप लोग हर चीज को बड़े पैशनेटली करते हो। चेक करें कि आप जो भी कर रहे हो वो बड़े पैशनेटली कर रहे हो या कोई चेंज या कोई एडजस्टमेंट की जरूरत है। नवंबर पंद्रह तारीख तक आपकी यही जिम्मेदारी है। वृषभ या टॉरस, वृषभ वालों के लिए फोकस लर्निंग, करियर और ट्रैवल को लेकर के होगी। अगर आप स्टूडेंट हो या कुछ पढ़ना चाहते हो तो इन साढ़े चार महीनों में शनिदेव आपको आपकी पढ़ाई को लेकर के आइडियाज़ और प्लान्स या कहीं यात्रा करना चाहते हो, कोई जगह एक्सप्लोर करना चाहते हो फ्यूचर में, तो उसे शनि महाराज इन साढ़े चार महीनों में री एग्जामिन करवाएंगे। ऐसा हो सकता है आप कोई कोर्स करना चाहते हो, कोई जगह विजिट करना चाहते हो और आपसे वो हो नहीं पा रहा। इस टाइम का इस्तेमाल थोड़ा पुनर्विचार में लगाइए कि क्या सही में वो कोर्स करना मेरे लिए ठीक रहेगा या उस जगह ट्रैवल करना मेरे लिए ठीक रहेगा, क्योंकि अगर आपके ऐसे प्लान्स है तो थोड़ा डिले आप एक्सपीरियंस जरूर करेंगे।
पेशेंस रखिए। इस दौरान फैमिली में बड़ों के, खास करके पिता के या फिर पिता की उम्र के लोगों की तबीयत थोड़ी खराब रह सकती है। कुछ ऐसे भी वृषभ वाले होंगे जिन्हें इन्वेस्ट करना है और शायद तुरंत रिटर्न चाहिए होगा, पर अगर आप इस राशि वाले हो तो इन चार पांच महीनों में इन्वेस्टमेंट ना करें तो बेहतर। पैसे अटक जाने की या स्टक हो जाने की संभावना ज्यादा है, ध्यान रखिए। मिथुन या जेमिनी वाले, मिथुन वालों का फोकस रहेगा अपने स्वयं के ट्रांसफॉर्मेशन को लेकर। आपके लिए शनि महाराज नवम स्थान में, नाइन्थ हाउस में वक्री हो रहे हैं। नवम स्थान आध्यात्म से जुड़ा हुआ स्थान है। सीखना, समझना, साधना करना, jyotish विद्या सीखना, ये सारे विषयों पर पुनर्विचार हो सकता है। इन साढ़े चार महीनों में आप काफी साइकोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे। अपने इमोशनल इश्यूज को रिविजिट करके उसे सुधारने का कोशिश कीजिए। उसे बाहर आने का सही वक्त शनि भगवान इस दौरान आपको देंगे। आपको अपने फाइनेंसेस को, डेट को, उधार को, इनको लेकर पुनर्विचार करना पड़ सकता है। अगर आप बिजनेस में हो तो पार्टनरशिप या ज्वाइंट वेंचर पे फोकस करें। उसी तरह पर्सनल लाइफ में भी पार्टनर के साथ मतभेद हो सकता है। उन मतभेदों को क्लियर करने का वक्त है ये। पार्टनर के पर्सपेक्टिव को, उनके नजरिए को समझने का वक्त है ये। अपने इनकम और बिजनेस में क्या-क्या नए तरीकों को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं या बिजनेस में क्या ट्रांसफॉर्मेशन ला सकते हैं, इस पे सोचिए। नवंबर के बाद उन चेंजेस को, उन प्लान्स को इंप्लीमेंट करने का सही वक्त आएगा। कर्क राशि या कैंसर साइन वाले, कर्क राशि वालों का फोकस होगा रिलेशनशिप्स पे। आपके लिए शनि एट्थ हाउस में है, मतलब अष्टम शनि चल रही है और इस वक्री पीरियड के दौरान अष्टम शनि आपके धैर्य, पेशेंस को काफी टेस्ट करेंगे। रिलेशनशिप्स के मामले में खास करके आपको काफी संयम, पेशेंस रखना पड़ेगा। रिश्तों और रिश्तेदारों को, पार्टनरशिप्स को रीअसेस करना पड़ सकता है। आप ये देखें कि आप रिश्तों को निभाने के लिए अपने साइड से क्या कर पा रहे हो, आपको वो रिश्ता क्या दे पा रहा है, क्या सीख मिल रही है उन रिश्तों से इस दौरान। अगर आप किसी से कम्युनिकेट नहीं कर रहे हो, रिश्तों में दरार आई है, तो फिर कम्युनिकेट करना शुरू करें। रिश्तों में कोई भी गलतफहमी हो तो उसे दूर करें। रिश्तों में दूसरे के इमोशंस को लेकर थोड़ा और सेंसिटिव होके सोचें। आने वाला वक्त आपके काफी सारे काम रुकवा सकता है। ऐसा लगेगा कि शायद मेरा काम कभी बने ही नहीं, लेकिन सब्र रखें। नवंबर के बाद न बनने वाले सारे काम क्लियर होना शुरू हो जाएंगे।
सिंह राशि और लियो साइन इस राशि के लोगों के लिए पूरा फोकस जॉब, हेल्थ और पार्टनर को लेकर होगा। शनि का वक्री होना सिंह राशि वालों के लिए शुभ फल देगा। वक्री शनि का समय आपको काफी मैच्योर बनाएगा। इसी वजह से फैमिली फ्रेंड्स के साथ अच्छा वक्त, पारिवारिक जीवन सही रहेगा। जॉब से संबंधित चेंज करना चाह रहे हो तो आप नवंबर तक का इंतजार करें। तब तक जॉब मार्केट को और अपने स्किल्स को इवैल्यूएट करें, इंट्रोस्पेक्ट करें और नवंबर के बाद सही जगह अप्लाई करके आगे बढ़ सकते हैं। शनि या सैटर्न आपके लिए अभी सेवेंथ हाउस या सप्तम स्थान में है। पार्टनर्स के साथ थोड़ी अनबन हो सकती है या पार्टनर्स के हेल्थ को थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। शनि के वक्री रहते हुए अपने खुद के हेल्थ को और अपने डेली रूटीन का डिसिप्लिन का खास ख्याल रखें। कन्या राशि, कन्या या वर्गो साइन वालों के लिए शनि उनके सिक्स्थ हाउस में वक्री होंगे और सिक्स्थ हाउस होता है रोग, शत्रु या ऋण का स्थान, तो इन्हीं बातों पे फोकस भी ज्यादा होगी। हो सकता है अभी आप कोई छोटे मोटे हेल्थ प्रॉब्लम में थे, अगर थे तो अगले चार महीने आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी, लेकिन आपको आपके हेल्थ पे ध्यान देना जरूर है, उसे लाइटली लेना नहीं है। नहीं तो नवंबर से अगले मार्च तक फिर से हेल्थ को लेकर थोड़ी डिफिकल्टीज आ सकती है। ठीक वैसे ही छठा घर नौकरी के लिए होता है, तो नौकरी करने वालों के लिए, जॉब करने वालों के लिए टाइम कभी-कभी अचानक से कुछ चेंज ला सकता है। ऐसा हो सकता है कि आपको जॉब चेंज करने का या जॉब चले जाने का डर बैठ जाए या ऐसा सिचुएशन आ जाए, तो मैं कहना चाहूंगा कि हिम्मत मत हारना, कोई भी सडन डिसीजन मत लेना। चार महीने बाद प्रॉब्लम अपने आप क्लियर हो जाएगा। ठीक उसी तरह ऋण लेना हो, लोन लेना हो, उधार लेना हो, तो कोशिश करें कि चार पांच महीने तक उसे टाल दिया करें। विचार कीजिए कि लोन के बगैर भी क्या काम किया जा सकता है। अगर ऐसा है तो फिर लोन न ले। कन्या राशि वाले कुछ वक्त अपने क्रिएटिविटी को निखारने में जरूर लगाए, वो राइटिंग हो, रीडिंग हो, म्यूजिक हो, लेकिन कुछ वक्त अपने क्रिएटिविटी को उभारने में जरूर लगाए। कन्या राशि वालों के लिए मैं अपने अगले वीडियो में कुछ खास टिप्स देने वाला हूं। अगर आप कन्या राशि वाले हो तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियोस को फॉलो करें। तुला राशि या लिब्रा साइन वालों के लिए शनि के वक्री होने का असर फैमिली, बच्चे, घर, इन चीज़ों पे फोकस रहेगा, क्योंकि तुला राशि के लिए शनिदेव पंचम स्थान या फिफ्थ हाउस में होंगे और ये है बच्चों का स्थान, तो बच्चों से रिलेटेड चैलेंजेस, उनके हेल्थ, उनकी एजुकेशन को लेकर थोड़े सवाल खड़े हो सकते हैं।
डरिए नहीं, ये सिर्फ चार महीने तक की बात है, लेकिन अगर इस विषय में कोई भी डिसीजन लेना हो, जैसे बच्चों के स्कूलिंग को लेकर है या फिर ट्यूशन्स को लेकर है, तो डिसीजन आप ले सकते हो। ठीक वैसे ही जो तुला राशि वाले घर से रिलेटेड, घर से संबंधित कोई भी चीज़ करना चाहे, जैसे कोई पुराने घर को बेचना है या पुराने घर की मरम्मत या रिपेयर करवानी हो या नया घर खरीदना हो, ऐसे कोई प्लान हो तो घर बेचना या मरम्मत करने वाली बात आप इस दौरान कर सकते हैं। कोई नई प्रॉपर्टी खरीदनी हो तो थोड़ा सा दोबारा कंसिडर करें, अपने फ्यूचर के प्लान्स को दोबारा एक बार रिवाइज करें, इंट्रोस्पेक्ट करें। हो सके तो घर खरीदने का प्लान या प्रोग्राम नवंबर तक या उसके बाद के लिए पोस्टपोन कर दीजिए। क्योंकि शनिदेव आपके पंचम स्थान के स्वामी भी है, तो कुछ लोगों के लिए रोमांटिक लाइफ में शनि का वक्री होना थोड़ा कठिन वक्त ला सकता है। ऐसे में संयम से काम लें और जल्दबाजी में डिसीजंस न लें। फिफ्थ हाउस आपके क्रिएटिविटी का भी स्थान है। म्यूजिक, सिनेमा, आर्ट्स, पेंटिंग में रुचि रखने वाले ऐसे तुला राशि के लोगों के लिए ये वक्त नई कला सीखने के लिए भी है। तुला राशि वालों के लिए एक स्पेशल वीडियो रिलीज करने वाला हूं मैं। अगर आप तुला राशि वाले हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अगला वीडियो मिस न करें। वृश्चिक राशि या स्कॉर्पियो साइन वालों के लिए शनि या सैटर्न वक्री होंगे और फोकस करेंगे तीन चीजों पे, खास करके आपके कम्युनिकेशंस पे, फिर दूसरा आपके भाई बहन सिबलिंग्स पे, और तीसरा आपके प्रॉपर्टी को लेकर खरीदने बेचने के प्लान्स को लेकर। वृश्चिक राशि वालों के लिए शनि चतुर्थ स्थान में है और तीसरा स्थान का स्वामी भी है। अगर आपके भाई बहनों से मनमुटाव है या कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है पिछले कुछ महीनों में, तो इन अगले चार महीनों का इस्तेमाल कम्युनिकेशन डेवलप कर रिलेशनशिप सुधारने में लगाइए। आप लोगों को अपने कम्युनिकेशंस करने के तरीके पे काम करने की या थोड़ी इंट्रोस्पेक्ट करने की जरूरत है इन आने वाले चार महीनों में। उसी तरह अगर कोई प्रॉपर्टी को बेचने की कोशिश चल रही थी और पिछले महीनों में सफलता नहीं मिल पा रही थी, तो फिर उसे इस दौरान इन चार साढ़े चार महीनों में बेचने का प्रोसेस पूरा कर पाएंगे। वृश्चिक राशि वालों को कुछ दिन या हफ्ते की ट्रैवलिंग भी करने की जरूरत पड़ सकती है कामकाज के सिलसिले को लेकर। धनु राशि। धनु राशि सैजिटेरियस साइन वालों के लिए पूरा जोर फाइनेंस, ट्रैवल, चेंज पे रहेगा। शनि आप लोगों के लिए थर्ड हाउस में वक्री होंगे और क्योंकि शनि सेकेंड हाउस के स्वामी है, जो फाइनेंस का स्थान है, आप लोगों को अपने फाइनेंशियल सिचुएशन को रीचेक करना पड़ेगा या उस पर एक बार पुनर्विचार कर लेना चाहिए। जैसे आप इन्वेस्ट कहाँ करते हैं, कैसे करते हैं, किसके बोलने पे करते हैं, कितना करते हैं, आपके खर्चे कहाँ हो रहे हैं वगैरह। इन चार महीनों को यूज कीजिए, अपनी फाइनेंशियल स्टेबिलिटीज को प्लान कीजिए।
साथ ही साथ अगर कोई एसेट बेचना बनता है, जैसे घर या गाड़ी, तो इस दौरान बेच सकते हैं और अपने बैंक बैलेंस आप बढ़ा सकते हैं। फैमिली के साथ कोई शॉर्ट ट्रिप प्लान की हुई है या नहीं हो पा रही है, इन दौरान अगर ऐसी कोई ट्रिप ले सके तो बहुत बेहतर रहेगा। मकर राशि या कैप्रिकॉन साइन के लोगों के लिए शनिदेव दूसरे भाव में वक्री होंगे और उन्हें अपनी सेल्फ आइडेंटिटी और फाइनेंशियल गोल्स, फैमिली, इन पे पूरा फोकस रहेगा। मकर राशि वालों को भी धनु राशि के जैसे ही अपने फाइनेंशियल प्लानिंग, इन्वेस्टमेंट को, एक्सपेंसेस को, इनकम को इन आने वाले चार महीनों में दोबारा रिव्यू कर लेना चाहिए, चेक कर लेना चाहिए। शनि या सैटर्न सारे नवग्रहों में सबसे मंद गति से चलने वाले ग्रह हैं। तो जब आप फाइनेंशियल प्लानिंग करें या करने के लिए बैठे तो इन चार महीनों का इस्तेमाल लॉन्ग टर्म प्लानिंग के लिए करें, अगले 20-25 साल की प्लानिंग करें। मकर राशि वालों के लिए इस दौरान फैमिली से जुड़ी भी काफ़ी चीज़ों में हिस्सा लेने का मौका मिल सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि फैमिली के किसी बुजुर्ग सदस्य की हेल्थ इन चार महीनों में थोड़ी डिस्टर्ब्ड रहे। जहां तक सेल्फ आइडेंटिटी की बात है, शनि के वक्री रहते आपके लिए अच्छा मौका है कि आप अपने पर्सनल गोल्स को, आपको पर्सनली क्या करना है, क्या हासिल करना है, इस पे विचार करें, प्लानिंग करें। मकर राशि वाले ये भी याद रखें कि उनकी अभी साढ़े साती चल रही है और क्योंकि साढ़े साती आपकी खत्म हुई नहीं है तो शनि का वक्री होना आपके सारे इवेंट्स को, सारे एक्शंस को थोड़ा स्लो भी कर सकता है। धीरज रखिए, पेशेंस रखिए, साढ़े साती का और शनि वक्री होने का डबल असर आपको फील हो सकता है। कुंभ राशि या Aquarius साइन वालों के लिए शनि देव पहले ही भाव या फर्स्ट हाउस में ही वक्री होंगे। शनि कुंभ राशि के स्वामी ही है, पर मकर राशि के लिए भी है, इसीलिए कुंभ राशि वालों का फर्स्ट हाउस और ट्वेल्थ हाउस दोनों ही एक्टिव रहेंगे। इसका मतलब कुंभ राशि वालों के लिए फोकस होगा अपने खुद के प्रोग्रेस और डेवलपमेंट पे और साथ ही साथ ट्वेल्थ हाउस मतलब अपने spirituality के ग्रोथ पे भी। इन अगले चार महीनों में जब तक शनि फर्स्ट हाउस में वक्री है तब तक आप अपने लाइफ को इंट्रोस्पेक्ट करने का अच्छा मौका ले ले। आपके अपने लिमिटिंग बिलीफ्स क्या है, कौन सी सोच आपको ग्रो करने नहीं दे रही है, इस पे विचार करें, मनन चिंतन करें। spirituality के लिए भी ये चार पांच महीने बड़े लाभ दे सकते हैं। अगर आपको आध्यात्म से जुड़ी कोई ग्रंथ या फिर कोई कोर्स, कुछ सीखना हो, पढ़ना हो, पढ़ाना हो, तो ये बहुत सही समय है। मेडिटेशन रिट्रीट्स या कैंप जाने का कोई अवसर आए तो उसे ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। अगर आप ऑलरेडी साधना कर रहे हैं तब तक शनि जब तक वक्री है आपकी साधना और गहरी हो जाएगी। कुंभ राशि वाले भी साढ़े साती से गुजर रहे हैं तो याद रखिए जब साढ़े साती और शनि वक्री हो तो होने वाले कामों में और डिले हो सकता है। धीरज रखिए, पेशेंस रखिए।
मीन राशि या पाइसिस साइन के लोगों के लिए शनि देव होंगे ट्वेल्थ हाउस में, बारहवां भाव में। और क्योंकि शनिदेव ग्यारहवें स्थान के भी स्वामी है तो उनके लिए इलेवेंथ और ट्वेल्थ हाउस बड़े एक्टिव रहेंगे अगले चार से पाँच महीनों के लिए। कुंभ राशि वाले जैसे ही मीन राशि वालों के लिए भी spirituality या आध्यात्म से जुड़ी चीज़ों के लिए अच्छा समय है। ट्वेल्थ हाउस जैसे ही इलेवेंथ हाउस तो लाभ, दोस्ती, फायदा, इच्छा पूर्ति, ये सब चीज़ों के लिए होता है। तो शनिदेव का मीन राशि वालों के लिए वक्री होना लाभदायक है। क्योंकि शनिदेव वक्री हो रहे हैं तो चांसेस है आप अपने फ्रेंडशिप या सोसाइटी में जिस तरीके से आप उठते बैठते हो, जिस एटीट्यूड से आप अपने सोसाइटी के सर्कल्स में होते हो, उस पर थोड़ा पुनर्विचार करें, क्योंकि आपके सोशल सर्कल्स में, आपके दोस्तों के ग्रुप में इन चार महीनों में कुछ चेंजेस आ सकते हैं। आप अपने दोस्तों के बारे में थोड़ा मनन चिंतन करेंगे और शायद पुराने दोस्त या ग्रुप होंगे उनसे वापस जुड़ने का मौका भी मिल सकता है। ठीक उसी तरह आपको अपने दोस्तों के साथ कई इंटरनेशनल ट्रिप प्लान करना हो या फिर कोई पवित्र स्थान या तीर्थ स्थान पे जाने का अगर मौका मिले तो उस मौके का फायदा ज़रूर उठाइए। मेडिटेशन, ध्यान, योग, आध्यात्म की और भी कोई स्टेप्स आपको लेने हो तो ये टाइम आपके लिए काफ़ी लाभदायक हो सकता है। मीन राशि वालों के लिए भी मैं अपने अगले वीडियो में कुछ स्पेशल बातें बताने का प्लान कर रहा हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को फॉलो करें। मीन राशि वालों के लिए 2023 से ही साढ़े साती शुरू हो चुकी है और 2030 तक साढ़े साती चलेगी। याद रखिए, आपके लिए जब शनि वक्री हो और साथ ही साथ साढ़े साती चल रही हो तो चीज़ें थोड़ी स्लो हो जाएंगी, एक्स्ट्रा स्लो हो जाएंगी। बहुत धीरज धैर्य से काम लें।
तो फ्रेंड्स, शनि वक्री के आने वाले साढ़े चार महीने आपके लिए कैसे रहते हैं, इनमें से आपके क्या एक्सपीरियंसेस रहे, ये कमेंट्स में लिखकर जरूर बताएं। आने वाले वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने घर परिवार वालों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। ईश्वर से प्रार्थना है सब मंगलमय और शुभ हो। नमस्ते।